Maa tujhe salaam, यह फिल्म जब भी हमारे सामने इसका नाम आता है तो एक बार कहीं ना कहीं mithun chakraborty का चेहरा सामने आ जाता है। हमें अभी भी याद है जब हम बचपन में फिल्में देखते थे और maa tujhe salaam का नाम आता था ना, तो mithun chakraborty का नाम सबसे पहले हमारे सामने, हमारे आंखों के सामने घूम जाया करता था। और मैंने भी जब खुद ये पहली बार यह फिल्म देखी थी तब मुझे यही लगा था कि यह फिल्म mithun chakraborty की होगी, क्योंकि उस समय हम सब नादान थे, ना समझ थे और mithun chakraborty का दबदबा इतना तगड़ा था उस समय माँ के नाम पर, जैसे कि माँ कसम जैसी फिल्में आई थी, उस तरह की फिल्मों को फैंस पसंद खूब किया करते थे। और जब maa tujhe salaam आई तब भी फैंस को लगा कि शायद यह mithun chakraborty की ही है। और मैं पर्सनली तो यही कहूँगा कि मुझे तो आज भी जब maa tujhe salaam का नाम आता है तब mithun chakraborty का ही चेहरा सामने आता है। क्या आपको भी ऐसा लगता है? अपनी राय आप comment सेक्शन में जरूर दीजिएगा। maa tujhe salaam का कुछ और भी ऐसे अनसुनी बातें हैं जिनसे शायद आप अनजान होंगे। इस फिल्म में अरबाज खान की जगह कुछ और एक्टरों को भी कास्ट करने की बात थी, लेकिन सबने मना किया और लास्ट में अरबाज खान को ही कास्ट किया गया। और साथ ही यह भी हकीकत है कि इस फिल्म में अरबाज खान का ही मुख्य भूमिका दिखाना था, लेकिन सनी पाजी का नाम चल गया। फिल्म को Sunny Deol की फिल्म के रूप में ही प्रचारित किया गया था, क्योंकि उन्होंने गदर और इंजन जैसी बैक टू बैक हिट फिल्में दी थी। लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई तो Sunny Deol की सिर्फ सहायक भूमिका थी, जबकि अरबाज खान मुख्य भूमिका पर थे। Sunny Deol टीनू वर्मा से नाराज भी हुए थे और वह नाराज इस बात से थे कि उन्होंने हर जगह अपने सोलो पोस्टर के साथ फिल्म का प्रमोशन करते हुए देखा था, जबकि अरबाज खान का मुख्य भूमिका दिखाया गया था। Sunny Deol एक विशेष उपस्थिति की बिलिंग चाहते थे और उनसे ऐसा वादा किया गया था। जब प्रमोशन शुरू हुआ तो वह देखकर हैरान हो गए कि उनकी पोस्टर पर सोलो फोटो है और उन पर ही फोकस किया जा रहा है, अरबाज खान पर नहीं। इसके बाद वह टीनू वर्मा पर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ भी हुए थे और उनमें काफ़ी समय तक अनबन भी हुई और कई दिनों तक बातचीत भी नहीं हुई थी। maa tujhe salaam को बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त रिस्पांस मिला, लेकिन फिल्म फैंस के दिलों में उस तरीके की छाप नहीं छोड़ पाई जो बाकी फिल्में Sunny Deol की छोड़ती गई। इसका श्रेय Sunny Deol के स्टारडम को ही जाता है, क्योंकि Sunny Deol इस फिल्म में पूरी तरीके से हमें नहीं दिखे, अरबाज खान ही दिखे। और अरबाज खान का जो एक डायलॉग था इस फिल्म में, दूध मांगोगे तो खीर दूंगा, कश्मीर मांगोगे तो चीर दूंगा, यह डायलॉग आज भी Sunny Deol के जहन में हम लोग को दिखता है, जबकि यह डायलॉग अरबाज खान का है। अरबाज खान की भूमिका के लिए इस फिल्म में सुनील शेट्टी को भी चुना गया था, लेकिन निर्देशक टीनू वर्मा के साथ झगड़े के बाद उन्होंने इस भूमिका को छोड़ दिया। टीनू वर्मा ने निर्माताओं से कहा कि सुनील कश्मीरी नहीं दिखते हैं। सुनील ने इस पर आपत्ति भी जताई क्योंकि उनकी तारीखें पहले ही दी जा चुकी थी। इसके चलते वे मीडिया में एक दूसरे पर जमकर निशाना साधते हुए भी नजर आए थे। वहीं इस फिल्म में डैनी डेंजोगप्पा और मुकेश ऋषि को फिल्म के लिए साइन किया गया था विलन के किरदार में, लेकिन बाद में इन दोनों ने भी इस फिल्म को छोड़ दिया गया था। कहा तो यह भी जाता है कि इस फिल्म में अजय देवगन को भी अरबाज खान की भूमिका के लिए पहले चुना गया था, लेकिन उन्होंने इसे अस्वीकार कर दिया था क्योंकि वह फिल्म हम किसी से कम नहीं की शूटिंग कर रहे थे। फिल्म में रजत बेदी की पूरी भूमिका है। बाद में टीनू वर्मा ने उनकी भूमिका को छोटा कर दिया और एक विशेष भूमिका में बदल दिया। वहीं यह फिल्म कनाडा में नाटकीय रूप से रिलीज नहीं की गई थी। इस फिल्म में अरबाज खान की जगह पहले संजय दत्त को भी संपर्क किया गया था, लेकिन वह भी अपनी अन्य फिल्मों की शूटिंग में व्यस्त थे और उन्होंने इस फिल्म को करने से मना कर दिया था। अरबाज खान की भूमिका के लिए अक्षय कुमार का भी नाम आया था, लेकिन उनके हत्थे भी यह फिल्म नहीं मिली थी। लेकिन अगर बात करें हमारे mithun chakraborty की, तो भाई साहब हम तो यही कहेंगे हमेशा से कि इस फिल्म में अगर mithun chakraborty होते तो वाकई में फिल्म धमाकेदार होती, क्योंकि आज भी जब भी इस फिल्म का नाम आता है maa tujhe salaam, mithun chakraborty का चेहरा हमारे सामने घूम जाता है। क्या आपको भी ऐसा लगता है? अपनी राय comment सेक्शन में जरूर दीजिएगा।